नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका कक्षा दस विज्ञान में। दोस्तों इससे पहले हम विज्ञान के बारह अध्याय तक complete important important question series कर चुके हैं। अभी हमारा लास्ट अध्याय रह, रह गया पर्यावरण, यानी कि हमारा पर्यावरण। और सबसे पहले इसमें हम देखते हैं पिछला रिकॉर्ड। तो पिछला रिकॉर्ड एक नंबर का एक आया था, दो, दो, दो नंबर के एक आए थे। और अभी की बात की जाए तो टोटल तीन नंबर का पूछा जाना है। तो चलिए अब हम इसको बिना देर के सबसे पहले इसके स्टार्ट करते हैं एक एक नंबर वाले क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा मानव रचित कृत्रिम परितंत्र है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका, ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा खेत। दूसरा है, किसी आहार श्रृंखला में तृतीय पोषण स्तर पर सदैव होते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा मांसाहारी। क्या हो जाएगा? मांसाहारी। तीसरा है, एक परितंत्र में होते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा सभी जीव एवं अजैव वस्तुएं। नेक्स्ट है, एक दी हुई खाद्य श्रृंखला में मान लीजिए चतुर्थ पोषण स्तर पर पाँच के जी ऊर्जा की मात्रा है, तो उपभोक्ता स्तर पर कितनी ऊर्जा उपलब्ध होगी? तो आंसर आपका हो जाएगा पाँच हज़ार के जी। ठीक है, नेक्स्ट है आपका पांचवा है, अजैव निम्नीकरण पीड़ा पीड़ ना, पीड़क नाशकों का आहार श्रृंखला के प्रत्येक पोषण स्तर पर बढ़ती मात्रा में संचयन कहलाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा जैव आवर्धन। क्या हो जाएगा? जैव आवर्धन। क्वेश्चन छठवां है, ओजोन परत का क्षरण मुख्य रूप से किसका कारण है? तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, वे जीव जो अकार्बनिक यौगिकों से विकिरण ऊर्जा का प्रयोग करके कार्बोहाइड्रेट्स में संश्लेषित करते हैं कहलाते हैं, तो आंसर हो जाएगा उत्पादक। नेक्स्ट है आपका आठवां है, परितंत्र में दस परसेंट ऊर्जा उपलब्ध होती है। एक पोषण स्तर से दूसरे पोषण स्तर में स्थानांतरण हेतु निम्न के रूप हैं, तो आंसर हो जाएगा रासायनिक ऊर्जा। अगला है आपका उच्चतर पोषण स्तर के जीव जो निम्न पोषण स्तर के अनेक प्रकार के जीवों पर पोषण के लिए निर्भर होते हैं, बनाते हैं आहार। ठीक है, अगला है परितांत्रिक में ऊर्जा का प्रवाह सदैव होता है एक दैशिक। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। और अगला है, क्या होगा यदि दी हुई आहार श्रृंखला से हिरन गायब हो जाए? तो घास, हिरन, चीता, तो इसका आंसर हो जाएगा चीतों की संख्या, जनसंख्या घट जाएगी और घास की जनसंख्या बढ़ जाएगी, यानी कि घास बढ़ जाएगी। क्योंकि चीतों, सीधी सी बात यह है, चीतों को कौन, चीते किसको खाते हैं? हिरण को, और हिरण किसको खाता है? घास को। ठीक है, और किसी, किसी, किसी परितंत्र में अपघटक हैं, कार्बनिक पदार्थों को अकार्बनिक रूप में परिवर्तित करते हैं। ठीक है, चलिए अगला है, निम्न में से कौन से समूह में केवल जैव निम्नीकरण पदार्थ है? तो आंसर इसका देखना ध्यान से, एक तो घास, पुष्प, चमड़ा, ये भी है।
क्या पूछा है? जैव। तो और दूसरा है फलों के छिलके, केक, नींबू का रस, ये भी है। और इसमें है केक, लकड़ी का, लकड़ी एवं घास, तो ये भी आंसर हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। अब इसमें बताइए, इसका मतलब ऐसा पूछना चाहिए था इसमें कि कौन नहीं है, तो इसमें घास, लकड़ी तथा प्लास्टिक, क्योंकि प्लास्टिक जेब में नहीं आता है, ठीक है। चलिए, निम्न में से कौन आहार श्रृंखला का निर्माण करते हैं, तो आंसर हो जाएगा घास, बकरी तथा मानव, ठीक है। और नेक्स्ट अगला आता है आपका, आ, निम्न में से कौन पर्यावरण मित्र व्यवहार कर कहलाते हैं, तो इसमें से सभी आते हैं, उपयुक्त सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला है सोलवा, एक परितंत्र में मानव कैसा होता है? सर्वाहारी होता है, ठीक है। चलिए इसके फिर खालिस्तान है, तो खालिस्तान आपके जे दे रखे हैं, आप देख लीजिए सभी हैं और इनके आंसर जे दे रखे हैं, तो आप इनके आंसर जे देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका, ठीक है। और जे आते हैं जे आपका, ठीक है, शताशत हैं, ठीक है, जे आपके शताशत होगा। अगला एक बॉक्स में ऊपर देखते हैं, सबसे पहले जोड़ी, तो जोड़ी आपकी जे दे रखी है, इनका जे आंसर दे रखा है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। नेक्स्ट है आपके एक बार को में उत्तर, तो जे दे रखे हैं, ठीक है, इसके सभी के आंसर दे रखे हैं। अब हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते हैं जो हम देख लेते हैं। सबसे पहला है परिस्थिति क्या है, पारिस्थितिक तंत्र के प्रमुख घटक कौन कौन से हैं। तो पारिस्थितिकी विज्ञान की वह शाखा है जिसमें पारिस्थितिक तंत्र का अध्ययन किया जाता है, परिस्थिति कहलाती है। परिस्थिति इसके दो घटक होते हैं, जैविक घटक, अजैविक घटक, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते हैं इसके, इधर देख लीजिए, ये है उत्पादक किसे कहते हैं, उदाहरण दीजिए, ये है इसका आंसर दे रखा है वो जीव, ठीक है। और दूसरा है उपभोक्ता किन्हें कहते हैं, तो उदाहरण दीजिए, तो ये रखते हैं उपभोक्ता, ठीक है। वे जीव जो प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से अपने पोषण के लिए पौधों उत्पादकों पर निर्भर करते हैं तथा अपना भोजन स्वयं नहीं बनाते हैं, उपभोक्ता कहलाते हैं, सभी प्रकार के जंतु। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है शाकाहारी से क्या समझते हैं, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। तो वे उपभोक्ता जो अपने पोषण के लिए केवल पेड़ पौधों पर निर्भर करते हैं शाकाहारी कहलाते हैं। भेड़ बकरी प्राय सभी पालतू पशु एवं खरगोश आदि। ओके, मांसाहारी किन्हें कहते हैं, वे जंतु जो अपने पोषण के लिए केवल जंतुओं पर निर्भर करते हैं अर्थात उनके मांस का भक्षण करते हैं, मांसाहारी कहलाते हैं, जैसे भेड़िया, शेर, बिल्ली आदि, इसमें मानव भी आ जाता है, ठीक है। सर्वाहारी क्या होते हैं, सर्वाहारी वे जंतु जो अपने पोषण के लिए पेड़ पौधों एवं जंतुओं दोनों पर निर्भर रहते हैं सर्वाहारी कहलाते हैं, मनुष्य, कुत्ता, कौआ आदि, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ग्लोबल वार्मिंग से क्या समझते हैं, तो मानव आ, मानव के क्रियाकलापों के फलस्वरूप ग्रीन हाउस प्रभाव के कारण संपूर्ण पृथ्वी का तापमान बढ़कर सामान्य तापमान से अधिक हो रहा है, यह घटना ग्लोबल वार्मिंग कहलाती है। ओजोन परत, तो ओजोन परत भी मोस्ट है।
ओजोन परत हमारे वायुमंडल में समुद्र सतह से 32 से 80 किलोमीटर तक ओजोन की एक मोटी परत पाई जाती है, जिसे ओजोन परत कहते हैं। ओजोन परत एरोसोल, क्लोरोफ्लोरोकार्बन जैसे प्रदूषकों की उपस्थिति के कारण क्षीण हो रही है। ओके, और इसका एक और क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, अम्ल वर्षा किसे कहते हैं? तो अम्ल वर्षा वायुमंडल में जब अम्लीय गैसें C O two, S O two, S O three एवं नाइट्रोजन के ऑक्साइड एकत्रित हो जाते हैं तो वर्षा के जल में घुलकर अम्ल बनकर बरसते हैं, जिसे अम्ल वर्षा कहते हैं। ठीक है, ये इस अध्याय के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। और इसी के साथ हमारे विज्ञान कक्षा दस विज्ञान के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं। हम तेरह अध्याय तक, यानी कि लास्ट जो अध्याय था हमारा पर्यावरण, वहाँ तक हम कंप्लीट कर चुके हैं। और इसके बाद हम नेक्स्ट कोई अध्याय, कोई विषय लेंगे जो आप बताएंगे। आप जिस भी विषय के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहते हैं उसमें आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं। हम सभी विषयों के कंप्लीट क्वेश्चन आपको करवाएंगे। और अगर यहाँ तक आपको अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर ज़रूर कर दीजिए। ठीक है, धन्यवाद।